सदक थाना चेतर के सोनबाद गाउं में कुछ बदमासो द्वारा साइबर अपराद कहने के गुत सुचना जामतारा पुलिस अधिक्षक अनिमेस नेथानी को मिली जिसके बाद पुलिस अधिक्षक ने त्वरित कारवाई करते हुए इंस्पेक्टर सा साइबर थाना परभारी मनोच कुमार के नेतरित्व में पुलिस कर्मी को सामिल करते हुए एक टीम बनाई और थाना अंतर गत ग्राम सोन बाद में साइबर अपराधियों के विरुद छापे मारी की जहां से तीर साइबर अपराधी को गिरफतार किया गया आज पुलिस अधिक चक्न निमेस नेथानी ने प्रेस कॉनफरेंस कर बताया कि अनवर अंसारी के घर में कॉल सेंटर बना कर साइबर अपराध की घटना को अंजाम दिया जा रहा था जिसमें घटना स्थल से अनवर अंसारी और चेका एडी के मनीर अंसारी सगीर अंसारी को गिरफतार किया गया जबकि भगीरत दत्ता भागने में सफल हुए ये संबन्ध में इनके विरूत जामतारा साइबर अपराथ थाना में विभिन कांड भी दर्ज किया गया है पकड़ाय एवं भागे अभियुक्तों का 15 मोबाइल 21 सीम कार्ड तीन चार पहिया वाहन के बरामदगी हुई है पुलीस अधिक्षक ने पताया कि उपरोगत सभी लोग एक साथ मिलकर चोरी किया हुआ सीम एवं मोबाइल के परियोग करते हैं कि अधिक्षक ने पतादीकारी और गर्मियों के साथ में चापे मारी के और सत्यापन के लिए तो ग्राम सोना बाद जो जमत्राड़ा थाना अंत्रगत पढ़ता है वहां पर चापे मारी की गई तो पता चला कि घर में ही कॉल सेंटर बनाकर ये तीन चर अपराद कर्मी बैठके अपराद कर रहे थे प्राद कर रहे थे और अपने लैपटॉप से भी डाटा शेर करके उनका पैसा वड़ा रहे थे जैसे ही पुलिस की रेड हुई दभी उसमें एक अपराद कर्मी भागने में सफ़र रहा परंतो तीन अपराद कर्मियों को पकड़ लिया गया है उसमें 15 मोबाइल्स 21 सिम एक लैपटॉप दो वाइफ़े डॉंगल और तीन एटीम कार्ड्स पांच पास्बुक और दो गाड़ी के रेस्ट्रेशन कार्ड मिलें इसके अतरिक्त तीन फोर चार्चकर वहिकल्स भी हम लोगों को बरामद हुए जिसमें एक एक स्कॉर्पिय तो गाड़ी और एक स्वर्फ डिजार भी हम लोगों को बरामद हुए